नमस्कार, मैं हूँ धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं online news india. Narendra Modi की सरकार ने तीनों किसान कानूनों को वापस क्या लिया कि अंधभक्त उन्हीं पर टूट पड़े। मोदी जी के अंधभक्त जो कि अभी तक लगातार सोनिया गांधी, राहुल गांधी और विपक्ष के तमाम नेता ममता बनर्जी, अखिलेश यादव, केजरीवाल, उद्धव ठाकरे, इनको गाली देते आए, आज वो उन्हीं को गाली दे रहे हैं। जिन्होंने काटना सिखाया था दूसरों को, आज वो खुद को काटने पे आ गए हैं। मोदी जी के ऊपर कैसे उनके अंधभक्त टूट पड़े और कितनी गंदी भाषा का इस्तेमाल किया है, कैसी कैसी गालियाँ खुद नरेंद्र मोदी के जो अंधभक्त हैं उन्होंने दी है। बड़ी महत्वपूर्ण खबर है, सोच करके देखिए, जिनको तैयार किया तैयार किया गया था दूसरों के ऊपर अटैक करने के लिए, आज वो खुद पर अटैक कर रहे हैं, तो फिर क्या बन पड़ी है। आपको दिखाएँगे कुछ एक अंधभक्त है, पहले एक दिखाते हैं आपको, एक इन्होंने फेसबुक के ऊपर लंबा चौड़ा पोस्ट लिखा है, वो आपको दिखाते हैं। इन्होंने फिर भी थोड़ा सा भाषा की थोड़ी मर्यादा रखी है, लेकिन एक और आपको दिखाएँगे। पहला इसको थोड़ा आपको दिखाते हैं, एक लंबा चौड़ा फेसबुक पोस्ट है, कई सारी बातें कही है, और फिर एक और दिखाएँगे आपको। इतनी गंदी गंदी गालियाँ लिखी हैं नरेंद्र मोदी को कि कोई बोल भी नहीं सकता। कोई और ट्रोल जो कि विपक्षी पार्टी का ट्रोल है, वो भी नरेंद्र मोदी को इतनी गालियाँ नहीं लिखता जितनी उसने लिखी है। पहले आप ये देखिए, दयानंद पांडे हैं, इन्होंने लिखा है, तो क्या अब सीएए और 370 की भी वापसी होगी? चुनाव का डर ही अगर सब कुछ है तो नरेंद्र मोदी फिर किस लिए भला? फिर चीन की सरहद पर भी चीन को सब कुछ सौंप दीजिए, अरुणाचल, सिक्किम, लद्दाख सब सब दे दीजिए, पाकिस्तान को भी कश्मीर सौंप दीजिए, सीधे कांग्रेस को सत्ता सौंप दीजिए। कृषि कानून की वापसी भर नहीं, यह नरेंद्र मोदी के इकबाल और धमक की मिट्टी में मिल जाना है। ये वो कह रहे हैं कि अगर सब कुछ वापसी देना है, अगर 300 चुनाव के डर से ही जो है वो सरेंडर कर देना है, तो फिर नरेंद्र मोदी किस लिए भला? क्योंकि नरेंद्र मोदी की जो छवि ऐसी बनाई गई है, छप्पन इंच की छाती है, लाल आँखें हैं, डरता नहीं है, कुछ भी कर देता है, सर्जिकल स्ट्राइक कर देता है, ये ऐसी छवि घड़ी गई है। अब वो कह रहे हैं कि अगर ऐसी बात है, चुनाव के डर से ही अगर आप डर रहे हैं, तो फिर चीन को भी सब कुछ दे दीजिए, कश्मीर पाकिस्तान को दे दीजिए, कांग्रेस को सत्ता दे दीजिए, तीन सत्तर वापसी कर दीजिए, फिर आप किस लिए हमें वो यहां पर पागल बना रहे हैं? ये इन्होंने कहा। इंदिरा गांधी के बाद में देश को कोई सख्त फैसले लेने वाला प्रधानमंत्री मिला था तो वह नरेंद्र मोदी था। अब नरेंद्र मोदी भी तिरोहित हो गया है, देश का भगवान ही मालिक है। देश के आगे बढ़ाने की सारी उम्मीदें धराशायी हो गई है। कृषि कानूनों में कोई खोट नहीं था, हम भी सही, छोटे ही सही किसान है सो जानते हैं देश और किसान की तरक्की के लिए है तीनों कानून कितने जरूरी थे। कुछ गुंडों के गुंडई के आगे नरेंद्र मोदी दंडवत हो गए, थू थू। ये कह रहे हैं थू थू नरेंद्र मोदी को कि कुछ गुंडों के आगे जो है दंडवत हो गए।
और किस तरह से जो है वो इंदिरा गांधी के बाद में पहला कोई ऐसा प्रधानमंत्री मिला था जो मजबूत फैसले ले सकता था। यह बताया गया ना, क्योंकि इंदिरा गांधी से वाकई जो है वो ताकतवर प्रधानमंत्री कोई और दूसरा गिना जाए तो गिनने में आता नहीं है। हर प्रधानमंत्री की अपनी अपनी वैल्यू है, हर प्रधानमंत्री ने अपने अपने काम किए हैं, देश को खूब आगे बढ़ाने का काम किया है। लेकिन जिस तरह से इंदिरा गांधी ने पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए थे, वो काम इकलौती इंदिरा गांधी ने किया था और इसीलिए उनको आयरन लेडी कहा जाता है। लेकिन अब अंधभक्तों को कहा गया कि वो तो उससे भी बड़े प्रधानमंत्री है। ये कंगना जैसे लोग तो कहते हैं कि 2014 में आजादी मिली है, लेकिन खैर अब इन्होंने क्या कहा आगे देखिए आप। कहां तो जनसंख्या नियंत्रण बिल की प्रतीक्षा में देश था, कहां दो चुनाव जीतने के लिए सब लौट गए। ऐसे तो कोई भी चुनाव नहीं जीत सकते, लोग जिताएंगे भी किसे और किस क्यों। सबका विश्वास के नाम पर मुस्लिम तुष्टिकरण कांग्रेस से भी ज्यादा हो रहा है, अब यही सरेंडर करने भी लगे। नरेंद्र मोदी के नाम पर यह बट्टा लगा दिया, आपने ही नहीं देश में मजाक बना दिया है। अब तो कोई कानून बदलने के लिए कुछ गुंडे दिल्ली को घेर लेंगे और आप लेट जाएंगे तो काहे के नरेंद्र मोदी। छी छी, यशोदा बेन के तपस्या और त्याग को भी पानी में मिला दिया। ये जो है अंधभक्त इतना जो है मोदी से अब दुखी हो गए हैं, इनका इतना मोदी से मोह भंग हो गया है कि मोदी को, मोदी की मां को, सबको गालियां दे रहे हैं। और दूसरा जो हम आपको सुनाएंगे वो तो इतनी भद्दी भद्दी गालियां दी है, मैं गालियों को नहीं पढ़ पाऊंगा, मैं केवल आपके सामने रखूंगा। ये आप देखिए विनोद कापड़ी ने ट्वीट किया है। विनोद कापड़ी ने ट्वीट करते हुए लिखा है यहां पर कि किस तरह से सात साल में ऐसे ही मानवता के दुश्मन आपने तैयार किए थे जो आज आपके साथ में ही गाली गलौज करके आपकी जान के दुश्मन बन गए हैं। ये व्यक्ति नरेंद्र मोदी को सरेआम धमकी दे रहा है, दिल्ली पुलिस कार्रवाई कीजिए। ये जो है यहां पर विनोद कापड़ी ने ट्वीट शेयर किए हैं। अब देखिए अजीत सिंह के नाम से कोई ट्विटर हैंडल है और अजीत सिंह के नाम से इस ट्विटर हैंडल ने जो है ये आप देख लीजिए, पहले इसका बायो आप देखिए, एक्सपर्ट हैं ये लतरानी सुपर स्पेशलाइजेशन इन, और आगे शब्द जो है वो मैं नहीं पढ़ पाऊंगा, आप खुद देख लीजिए। अब इन्होंने कुछ एक ट्वीट किए हैं। इन्होंने कहा है कि फेसबुक के ऊपर एफबी पर आईडी ब्लॉक हो रखी है, जब तक सपोर्टर थे तो 100 परसेंट सपोर्टर थे, 99 नहीं 100 100 परसेंट थे, आज से विरोधी हूं, 99 नहीं 100 परसेंट, फीलिंग लाइक गोडसे। ये कह रहे हैं कि गोडसे की तरह से हो गया हूं अब मैं, जिस तरह गोडसे ने जो है वो महात्मा गांधी को गोली मारी थी वैसे ही मैं काम कर सकता हूं। और 100 परसेंट जब सपोर्टर था तो 100 परसेंट था, 99 नहीं, और अब विरोधी हूं तो 100 परसेंट हूं, 99 नहीं हूं, ये इस बात को कह रहे हैं। दूसरा इनका ट्वीट आप देखिए, इस एमसी, एमसी का मतलब आप समझते क्या है, के लिए हमने अपने परिवार की सुरक्षा, अपनी आजीविका, अपने करियर को दांव पर लगा दिया। और ये जी, जी का मतलब आप समझ लीजिए, मैं नहीं बता सकता, हमको इन भेड़ियों के सामने फेंक कर भाग गया। ये देखिए किस तरह की जो है वो गुस्सा निकल रहा है।
फीलिंग लाइक गोडसे हे राम, और उसको कह रहे हैं, आगे कह रहे हैं कि इन फ्रॉडों ने जो है मेरे दिल को तोड़ दिया, you broke my heart. इसके बाद में एक और ट्वीट है इनके, और इसमें बिल्कुल गालियां लिखी हुई है, आप खुद देख लीजिए। साल भर पहले ही जो है वो आप करवा लेते, ये साल भर बाद में क्यों, ये मैं आगे नहीं पढ़ सकता, आप खुद देखिए। लेकिन नरेंद्र मोदी के लिए गालियां लिखी गई है और ये नरेंद्र मोदी के भक्त हैं, उन्होंने गालियां लिखी, किसी और ने नहीं लिखी है। अब आगे लिखा है कि क्यों बे जी 370 कब वापसी लोगे, कश्मीर भी, कश्मीर में भी लेट जा। वहां पर भी कह रहे हैं कि 370 भी वापसी ले लो, कश्मीर में भी लेट जाओ, यानी कश्मीर भी पाकिस्तान को दे दो। आज से मेरे पास इस आगे मैं ये शब्द जो है वो नहीं पढ़ सकता, आप देख लीजिए कि कोई फोटो होती तो उस पर जूते मारता थूकते हुए, बल्कि उस पर ये कर देता, पोटी करने की बात कह रहे हो, कह रहे मैं वीडियो बनाता। इस आगे आगे नहीं पढ़ सकता, इस फिर गाली दी है। आज बीजेपी वर्कर और समर्थक समाज में मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़े। ये नरेंद्र मोदी को जो है वो किन्नर बता रहे हैं और कह रहे हैं कि इसने बीजेपी के समर्थकों को समाज के अंदर मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ा। इसको थूक के चाटना नहीं, बल्कि ये यहां पर जो है जैसे शब्द लिखे हैं वो पढ़ने लायक नहीं है। इतिहास में जो है वो इसको कहते हैं कि ये नपुंसक जो है वो किन्नर साबित हुआ, कुछ इस तरह से इन्होंने लिखा है, आप इस बात को बखूबी समझिए। तो देखिए किस तरह से जो है एक नफरत खड़ी की गई, और नफरत केवल नफरत जानती है, प्यार मोहब्बत केवल प्यार मोहब्बत जानती है, ये सच्चाई है। इस बात को जो है बीजेपी नहीं समझ पा रही थी कि जिस नफरत को आप दूसरों के लिए तैयार कर रहे हैं वो लौट कर आपके पास में आएगी, क्योंकि जिसको काटना आता है वो काटता ही है, और जिसको लाड़ प्यार जताना आता है वो लाड़ प्यार ही जताता है। काटने वाला सामने वाला उसको कोई मिलता है तो सामने वाले को काटता है, जब सामने वाला नहीं मिलता है तो फिर वो आपको भी काट सकता है, और वही चीज जो है सेम टू सेम यहां पर हो रही है। उम्मीद करते हैं कि बीजेपी के नेताओं को, बीजेपी के जितने और अंधभक्त हैं उनको समझ में आएगा कि कैसे आपको एक नफरत की भट्टी में डाल करके तैयार किया जा रहा है, और फिर आप इतने नफरती हो गए हैं कि आपको आपके नेता के अंदर भी मोहब्बत दिखाई नहीं देती, आपको आपके नेता के अंदर से भी प्यार खत्म हो जाता है, आपको आपके नेता के लिए भी नफरत पैदा हो जाती है। इतनी नफरत जो है पैदा की जा रही है। सोच करके देखिए ये लोग अपने परिवार में किस तरह से रहते होंगे। ये लोग जो अपने सबसे बड़े नेता को, अपने भगवान जैसे नेता को अगर इस तरह से गाली दे रहे हैं तो फिर अपने परिवार में कैसे रहते होंगे। खबर बड़ी दिलचस्प है, शायद कुछ लोगों की आंख खुल जाए, जो अंधभक्त हैं उन लोगों की आंखें खुल जाएं, वो बच जाएं, वो समय से पहले बाहर आ जाएं, उनकी ये दुर्गति ना हो जिस तरह से आज इन लोगों की हो रही है। इस खबर को इसीलिए देश हित में, उन अंधभक्तों के हित में शेयर करिए, उन लोगों तक जरूर पहुंचाइए जो मोदी की अंधभक्ति में नफरत बन गए हैं, नफरती बाज बन गए हैं और लगातार आपको, आपके परिवार को और ना जाने किस किस लोगों को जो है वो गाली देने का काम करते रहते हैं, उन लोगों तक जरूर पहुंचाइए ताकि उनकी आंखें खुल सके।
इस खबर को लेकर, इस वीडियो को लेकर आपकी जो भी राय हो नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news India सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको ज़रूर दबाएँ ताकि जैसे कि वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।